हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग एक ऐसे स्टॉक के बारे में बात करने जा रहे हैं जो कि पावर जनरेशन और आयरन ओर mining दोनों में काम कर रही है। ये कंपनी कोयले से इलेक्ट्रिसिटी नहीं बनाती है, ये कंपनी इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए बायोमास या फिर विंड मिल का यूज़ कर रही है। और अगर इसका मैक्सिमम इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन की तरफ देखें तो वो विंड मिल से आ रहा है। इसका मतलब ये है कि ये कंपनी green energy की तरफ काम कर रही है, ये फॉसिल फ्यूल जला करके उससे इलेक्ट्रिसिटी नहीं बनाती है। लेकिन अगर इस कंपनी का मैक्सिमम पोर्शन ऑफ रेवेन्यू देखें वो कहाँ से आ रहा है, तो वो आ रहा है आयरन और mining से, या फिर कहें तो स्टील प्रोडक्शन से आ रहा है। इसका रेवेन्यू का लगभग छिहत्तर परसेंट इसी सेक्टर से आ रहा है, यानी कि स्टील प्रोडक्शन या फिर आयरन और mining से। और इनका टारगेट ये है कि फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार पच्चीस तक ये अपने आयरन ओर के रेवेन्यू को डबल कर ले। तो इस कंपनी के साथ अगस्त दो हज़ार तेईस में एक डिजास्टर हो गया था। इस कंपनी का एक पावर प्लांट जो कि बायोमास पावर प्लांट था उसमें आग लग गई थी, जिसके कारण इनको बहुत ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ा था। लेकिन अब वो पावर प्लांट फिर से रीस्टार्ट हो चुका है और इनका टारगेट है कि दो हज़ार पच्चीस तक पावर जनरेशन में इन्हें और आगे तक जाना है। इस स्टॉक का नाम है Godawari power and Ispat limited. अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये इस्पात का क्या मतलब होता है, तो इस्पात को इंग्लिश में स्टील कहते हैं। चलिए इस स्टॉक को डिस्कस करें, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और अगर आपको मेरे द्वारा दिया गया इन्फॉर्मेशन अच्छा लगता है तो आप इस वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। चलिए इस डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। तो अगर आप इस स्टॉक का वन डे टाइम फ्रेम में एनालाइज करें तो आप ये देखिएगा कि ये बहुत ही अच्छे अप ट्रेंड में थी, लेकिन अभी कुछ दिन से ये एक डाउन ट्रेंड में चल रही है। तो आप लोग पूछिएगा कि ये डाउन ट्रेंड कितने दिन तक चल सकता है, तो ये डाउन ट्रेंड कुछ समय के लिए ही है। ये अब दो सौ ई एम ए पे सपोर्ट ले लेगा और उसके बाद हम लोग यहाँ पर एक बाइंग का ट्रेड बना सकते हैं फर्स्ट ग्रीन कैंडल पर, क्योंकि अगर इसने यहाँ पर सपोर्ट नहीं लिया और इसको ब्रेक कर दिया तो हम लोग का स्टॉप लॉस कुछ इस जगह पर रहेगा, जिसको अगर इसने हिट कर दिया तो ये और भी बहुत नीचे जा सकता है। लेकिन अगर इसका अपसाइड डायरेक्शन में देखें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्पेस है जो कि इसे कवर करना है, मतलब कि आपका रिस्क और रिवार्ड रेशियो बहुत ही अच्छा बनेगा इस स्टॉक में। और यही चीज़ इसके वीकली टाइम फ्रेम में भी हमें नज़र आ रही है कि यहाँ पर एक फिफ्टी ई एम ए का सपोर्ट आ रहा है और अगर इस सपोर्ट में एक ग्रीन कैंडल बने वीकली टाइम फ्रेम में तो आप लोग यहाँ पर एक बाइंग का ट्रेड बना सकते हो। और इस कंपनी का फंडामेंटल जो कि हम लोग अभी देखेंगे वो भी बहुत अच्छा है, तो आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर इस कंपनी के मार्केट कैप के ऊपर में बात करें तो वो twelve thousand six hundred twenty eight crore है, मतलब कि ये कंपनी ना ही तो इतनी ज़्यादा छोटी है कि ये आपको तुरंत ही लॉस और तुरंत ही प्रॉफिट दिखाना शुरू कर दे, और ना ही तो इतनी बड़ी है कि इसका प्रॉफिट आपको धीरे धीरे नज़र आए। ये कंपनी नॉर्मल रेंज की कंपनी है।
और अगर आप इसका पी रेशियो देखिएगा तो वो भी ट्वेल्व के आसपास है, मतलब कि ये कंपनी अभी भी फ़िलहाल अंडर वैल्यू ही है। और अगर आप इसका रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉय देखिएगा या फिर रिटर्न ऑफ इक्विटी देखिएगा तो वो इक्कीस पॉइंट नाइन है, जो कि इस पी रेशियो को जस्टिफाई भी कर रहा है। तो चलिए इसका डेट टू इक्विटी रेशियो पर नज़र डालें तो वो जीरो पॉइंट जीरो वन है, जो कि इस कंपनी के प्रॉफिट के सामने में बिल्कुल जीरो के आसपास में है। तो इसका पैग रेशियो के ऊपर देखें तो वो जीरो पॉइंट फोर थ्री है, मतलब कि ये कंपनी में फ्यूचर में बहुत ज़्यादा स्कोप है कि ये कंपनी और ज़्यादा ग्रो कर सकती है। क्योंकि अगर आप इस कंपनी के प्लेज परसेंटेज को देखिएगा तो वो जीरो जीरो है, मतलब कि ये हुआ कि इस कंपनी के स्टॉक के बदले में बैंक से कोई भी लोन नहीं लिया गया प्रमोटर्स के द्वारा। ये कंपनी आपको डिविडेंड भी दे रही है, इसका डिविडेंड भी अच्छा खासा है। अगर आप इस कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ भी देखें तो वो भी बयालीस पॉइंट एट है, जो कि बहुत ही अच्छा है इस तरह के कंपनी के सामने। तो चलिए इस कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट के ऊपर में हम लोग नज़र डालें तो इसका अगर जून दो हज़ार तेईस और जून दो हज़ार चौबीस के बीच में कंपैरिजन करें तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा उछाल है, जो कि जून दो हज़ार तेईस में ऑपरेटिंग प्रॉफिट तीन सौ सात था, वो बढ़ करके जून दो हज़ार चौबीस में चार सौ आठ हो गया है, जिसके कारण मार्जिन भी कुछ बढ़ गए हैं। अब मार्जिन तेईस परसेंट से बढ़ करके तीस परसेंट पे चले गए हैं। तो अगर आप उसी के तुलना में अर्निंग पर शेयर देखिएगा तो वो भी सत्रह से बढ़ करके इक्कीस पे चले गए हैं। तो अभी भी इस कंपनी में ग्रोथ का बहुत ही ज़्यादा स्कोप है, तो अभी भी हम लोग इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर हम लोग इसके पी एन एल के ऊपर में नज़र डालेंगे तो अगर हम लोग मार्च दो हज़ार तेईस और मार्च दो हज़ार चौबीस के बीच में नज़र डालें तो आप लोग देख पाएंगे कि मार्च दो हज़ार तेईस में पाँच हज़ार सात सौ पैंतालीस करोड़ का सेल्स था, जो कि मार्च दो हज़ार चौबीस में पाँच हज़ार चार सौ पैंतालीस का ही रह गया। ऐसा इसलिए हुआ होगा क्योंकि बीच में इसके पावर प्लांट में आग लगने के कारण इनका कुछ रेवेन्यू लॉस हुआ होगा, जिसका असर इनके प्रॉफिट में भी दिख रहा है। तो अगर हम लोग इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट पर नज़र डालें तो ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट थोड़ा सा बढ़ ही गया है। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि इन्होंने अपने एक्सपेंसेस में थोड़ी सी कमी लाई है, जिसके कारण इनका प्रॉफिट ज़्यादा दिखाई पड़ रहा है। और इसी प्रॉफिट के कारण इसका मार्जिन के ऊपर नज़र डालेंगे तो मार्जिन भी बढ़ गया है और नेट प्रॉफिट में भी इंक्रीमेंट आ गया है, क्योंकि इन्होंने एक्सपेंसेस इस साल में बहुत ही कम कर दिए हैं, जिसका असर आपको अर्निंग पर शेयर में भी दिखाई देगा। इसका अर्निंग पर शेयर जो कि दो हज़ार तेईस में छप्पन परसेंट पे था, वो अब बढ़ करके अड़सठ पे जा चुका है। तो अगर हम लोग इस कंपनी का कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखें तो वो दस साल में कंसिस्टेंटली दस परसेंट से ग्रो कर रहा है। और अगर हम लोग इसके प्रॉफिट ग्रोथ के ऊपर नज़र डालें तो वो पहले दस साल में तो बत्तीस परसेंट से ग्रो कर रहा था या फिर तीस परसेंट से ग्रो कर रहा था, लेकिन पिछले तीन साल में ये तेरह परसेंट पे आ चुका है। लेकिन अगर हम लोग इसके stock price C A G R मतलब कि ये कंपाउंडेड प्रॉफिट कितना दे रही है अपने शेयर में, इसके ऊपर नज़र डालें तो अगर आप लोग इसका आप दस साल का देखिएगा तो वो थर्टी सिक्स परसेंट से ग्रो कर रही है, और अगर आप पाँच साल का देखिएगा तो वो नाइन्टी वन परसेंट से ग्रो कर रही है, और अगर आप तीन साल का सी ए जी आर देखिएगा तो वो फोर्टी एट परसेंट से ग्रो हो रही है। मतलब कि इस स्टॉक का स्टॉक प्राइस तो बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो किया जा रहा है हर साल। तो चलिए अब हम लोग इस स्टॉक का शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर में बात कर लें। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न बहुत ही ज़रूरी पैटर्न होता है, इससे हमें पता चलता है कि जो बड़े बड़े प्लेयर्स हैं वो क्या सोच रहे हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे प्रमोटर्स का होल्डिंग देखें तो प्रमोटर्स का होल्डिंग ऑलमोस्ट कंसिस्टेंट है, लेकिन इसने सितंबर दो हज़ार तेईस में अपने कुछ स्टेक बेचे हैं। ऐसा इसलिए भी हुआ होगा क्योंकि इनको पावर प्लांट में जो कि अगस्त में एक्सीडेंट हुआ था उनमें ज़्यादा ही लॉस दिखने लगा होगा, जिनकी भरपाई के लिए इन्होंने अपने कुछ स्टेक बेचे ताकि वो उन लॉस को कवर अप कर सकें। लेकिन अगर आप यही चीज़ एफ I eyes में देखिएगा तो एफ I eyes यहाँ पे हर साल अपना स्टेक बढ़ाते जा रहे हैं, जो कि वन परसेंट था पहले, अब बढ़ करके सेवन पॉइंट फाइव परसेंट हो चुका है। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं डी I eyes ने भी पहले अपना स्टेक बढ़ाया था, लेकिन इधर कुछ साल से ये अपना स्टेक कुछ कम कर रहे हैं। चलिए अब हम लोग इस स्टॉक का टेक्निकल एनालिसिस कर लेते हैं। तो आप जैसा कि देख रहे हैं कि वन डे टाइम फ्रेम में ये स्टॉक कंटिन्यू अपसाइड जा रहा था, लेकिन अब ये डाउन साइड जाना शुरू हो गया है। तो हम लोग इसको डाउन साइड जाना नहीं कह सकते हैं, हम लोग कह सकते हैं कि ये स्टॉक अभी रिट्रेसमेंट फेज में है, ये थोड़ा सा रिट्रेस करेगा, उसके बाद ये फिर एक अपसाइड का रैली हमें दिखा सकता है। अगर आपको तब भी भरोसा ना हो तो आप यहाँ पे एक एस एल लगा करके अपना ट्रेड बना सकते हैं। अगर ये स्टॉक दो सौ ई एम ए पे एक ग्रीन कैंडल बनाएगा तो हम लोग यहाँ पर एक बाइंग का ट्रेड प्लेस कर सकते हैं और हम लोग का स्टॉप लॉस इस सपोर्ट के नीचे रहेगा। मतलब कि अगर इस सपोर्ट को मार्केट ब्रेक कर देता है तो हम लोग यहाँ अपने पोजीशन से एग्जिट ले लेंगे और हम लोग का टारगेट यहाँ तक रहेगा स्विंग ट्रेडर वालों के लिए। और अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए भी रख सकते हैं, क्योंकि जैसा कि हमने अभी देखा कि इस स्टॉक का फंडामेंटल बहुत अच्छा है, इसमें ऐसी कोई भी तकलीफ़ नहीं है जिससे कि ये स्टॉक के बुरे दिन आ सकते हैं और ये स्टॉक कोलैप्स कर सकता है। लोग इसके वीकली टाइम फ्रेम में भी अगर देखें वो एक दो वीक में लगभग यहाँ से सपोर्ट लेना शुरू कर देगा, तो हम लोग यहाँ पर एक बाइंग का ट्रेड ले सकते हैं और हम लोग को अच्छा खासा टारगेट मिल सकता है इस स्टॉक में। तो ये था Godawari power and Ispat limited के बारे में फुल एनालिसिस। अगर आपको मेरे दिया हुआ इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अगर इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.